हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज देखिए मैं आपके साथ ये इजी बिल्कुल आसान multi color में design को लेके आई हूँ। आप इसे सिंगल कलर में, टू कलर में या multi color में किसी भी तरह से आप इसे बना सकते हो। बहुत ही इजी, बहुत ही आसान design है ये friends, बहुत ज़्यादा इजी। सीधी तरफ से इस तरह से और उल्टी तरफ से बनाएंगे तो हमारा इस तरह से ये design बनकर आएगा ऐसे। इसे बनाने के लिए जो हमें फंदे चाहिए वो सेवन के मल्टीपल से, सात के मल्टीपल से चाहिए। ये ऐसे ये वाले तीन फंदे उल्टे और चार फंदों का ये design है, ठीक है। तो इसके लिए देखिए ये सेवन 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 ऐसे करते हुए जाना है। लास्ट में आपके तीन फंदे ये उल्टे और दोनों तरफ से एक एक फंदा एस स्टिच का, तो पांच फंदे हमें एक्स्ट्रा चाहिए। सात सात के मल्टीपल से डालेंगे और पांच फंदे हम एक्स्ट्रा बना लेंगे। इस design को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, चाहे jents का हो, चाहे ladies का हो या बच्चों का हो, किसी भी प्रोजेक्ट में आप इसे डाल सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने फंदे ले लिए हैं, नाइनटीन फंदे लिए हैं, सात दूना चौदह, और चौदह फंदे डालने के बाद तीन फंदे तो हमारे ये पैटर्न को इक्वल करने के लिए और दो फंदे हमारे दोनों तरफ एक एक फंदा एस स्टिच का, तो टोटल उन्नीस फंदे हमने डाल लिए हैं सिलाई पर। आपने नीचे बॉर्डर बनाना है। बॉर्डर बनाने के बाद सीधी तरफ से एक रो पूरी सीधी सीधी बना लेनी है इस तरह से। बॉर्डर बनाने के बाद इसी कलर से, सेकंड कलर नहीं लगाना है, इसी कलर से आपने एक रो सीधी सीधी बनानी है। ये बेस रो है हमारी, फिर कहीं पे भी हमने इसे दोबारा से नहीं बनाना है। और किसी भी प्रोजेक्ट में अगर आपने फंदे बढ़ाने हैं तो आप इस रो में अपने फंदे बढ़ा सकते हो। तो ये हम ऐसे ही बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। अब उल्टी तरफ से ये हमारे design की फर्स्ट रो है। अब यहाँ पर देखिए मैंने अपना सेकंड कलर इसके साथ अटैच कर लिया है। आपने भी ऐसे ही करना है, जो भी आपको सेकंड कलर चाहिए इसके साथ अटैच करिए। और सेकंड कलर के साथ अब ये पूरी रो हम इस तरह से उल्टी उल्टी बना लेंगे ऐसे। ये पूरी रो हमारी उल्टी। अब सीधी तरफ से ये design की हमारी सेकंड रो है। तो सेकंड रो में देखिए क्या करना है, पहले फंदे को हमने उतार देना है, धागा अपनी तरफ कर लेना है, तीन फंदे हम उल्टे बनाएंगे, ये एक दो तीन, फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे, चार फंदे सीधे, एक दो तीन, चार। अब इस एस स्टिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमने सात फंदों का design बनाया है। इन्हीं सात फंदों को अपनी पूरी सिलाई में बार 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 रिपीट करते जाना है। तीन फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे, फिर से इसे ही रिपीट करना है। देखिए ये एक, दो, तीन, तीन फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। अब इसी फंदों को यूज़ कर ही जाएंगे। फिर लास्ट में हमारे पास ये एक, दो, तीन, चार फंदे बचेंगे, जिसमें धागा अपनी तरफ करते हुए तीन फंदे हम उल्टे बना लेंगे, एक, दो, तीन, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा। इस तरह से करती है design की हमने सेकंड रो बना ली है। अब design की थर्ड रो है हमारी उल्टी तरफ से। तो थर्ड रो को देखिए कैसे करना है। फर्स्ट फंदे को हमने उतार लेना है, फिर धागा दूसरी तरफ कर लेना है। ये एक, दो, तीन फंदे सीधे, तीन फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। अब इस एस स्टिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक जितना design है इसी design को पूरी सिलाई में हमने बार बार रिपीट करना है। तीन फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे, फिर से इसी design को रिपीट करेंगे तो धागा दूसरी तरफ करते हुए ये एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, ये एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे। अब लास्ट में चार फंदे बचेंगे, जिसमें से तीन फंदे तो हमारे सीधे आएंगे और एक फंदा उल्टा। ऐसे करते हुए design की थर्ड रो हमने पूरी बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब रो फोर, चौथी सिलाई हमारी सीधी तरफ से, ध्यान से देखिएगा इसे कैसे बनाना है। फर्स्ट फंदे को पहले उतार लेना है, फिर धागा अपनी तरफ करते हुए ये तीन फंदे हमने उल्टे बनाने हैं, एक, दो और ये तीन। ठीक है, तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब एक फंदा हम सीधा बनाएंगे, ये एक, ये दो, दो फंदों को उतार लेंगे और एक फंदा हम सीधा बना लेंगे इस तरह से। अब friends इस एस स्टिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक जितना design है इसी design को आपने बार बार रिपीट करना है। तीन फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो फंदों को बिना बुने ऐसे ही पर्ल वाइज स्किप कर लेंगे, एक फंदा सीधा। फिर से इसी design को रिपीट करेंगे, धागा अपनी तरफ, ये एक, दो, तीन, तीन फंदे हम उल्टे बनाएंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा हम सीधा बना लेंगे, ये एक, ये दो, दो फंदों को उतार लेंगे, फिर से एक फंदा सीधा। पूरी रो में हमने इन्हीं फंदों को रिपीट करना है। लास्ट में ये तीन फंदे उल्टे बना लेने हैं और एक फंदा सीधा। ऐसे करते हुए design की फोर्थ रो, चौथी सिलाई हमने बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब रो फाइव हमारी जो उल्टी तरफ से बनानी है हमने।
फर्स्ट फंदे को, पहले फंदे को हमने उतारा, धागा दूसरी तरफ किया। अब ये एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, दो फंदों को जिन्हें सीधी तरफ से नहीं बनाया था उल्टी तरफ से भी ऐसे ही स्किप करेंगे। अब एक फंदा उल्टा इस तरह से। तो इस फर्स्ट फंदे को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा सात फंदों का design, इन्हीं फंदों को बार बार रिपीट करना है। तीन फंदे सीधे, एक उल्टा, दो फंदों को स्किप करेंगे, फिर से एक फंदा उल्टा बनाएंगे। अब फिर से इन्हीं फंदों को रिपीट करेंगे, धागा दूसरी तरफ, ये एक, दो, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, दो फंदों को ऐसे ही स्किप करेंगे, एक फंदा फिर से उल्टा। इन्हीं फंदों को बार बार रिपीट करते जाएंगे। लास्ट में ये तीन फंदे सीधे और धागा अपनी तरफ करते हुए एक फंदा उल्टा। ऐसे करते हुए design की पांचवी सिलाई हमने बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब छठी रो है हमारी उल्टी तरफ, सीधी तरफ से, सॉरी। फर्स्ट फंदे को उतारना है, धागा अपनी तरफ कर लेना है, तीन फंदों को हमने उल्टा ही बना लेना है, एक, दो, तीन। अब धागा हमने दूसरी तरफ करना है। धागा दूसरी तरफ करने के बाद देखिए इन फंदों को थोड़ा सा हमने ये, ये वाला फंदा हम यहाँ पर, ये वाला फंदा यहाँ ले आएंगे, तो ट्विस्ट करना है। तो फर्स्ट फंदे को छोड़ देना है, सेकंड फंदे में इस तरह से सिलाई डालेंगे। फर्स्ट फंदे को पीछे से ऐसे लेफ्ट नीडल में ले लेंगे और इस फंदे को आगे ऐसे डाल लेंगे। फिर ये एक, ये दो, दो फंदे सीधे। अब फिर से इन दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे तो पीछे से पहले इस तरह से सेकंड फंदे में सिलाई डालेंगे, आगे से इस फंदे को हम यहाँ पर ले आएंगे, इसे बीच में। अभी इन दोनों को भी सीधा बना देंगे। तो friends देखिए इस तरह से ये बनेगा हमारा। तो फर्स्ट फंदे को हमने छोड़ दिया, इन सात फंदों को बार बार रिपीट करना है, तीन फंदे उल्टे, फिर दो फंदों को ट्विस्ट करके बनाया, फिर दो फंदों को ट्विस्ट करके बनाया। अब इसी design को फिर से रिपीट करना है, धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन, तीन फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब ये एक, ये इन दो फंदों को ट्विस्ट करना है, सेकंड फंदे में आगे से सिलाई डाल लेनी है ऐसे। अब निकाला, ये वाला फंदा हम यहाँ पर ले आए, इस फंदे को आगे ले आए। अब पहले तो ये एक, ये दो, दो फंदे सीधे। अब फिर से इन दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे, पीछे से सिलाई डालेंगे, सेकंड फंदे में निकाला, ये फंदा यहाँ, ये आगे ले आए और पहले इसे सीधा बना देंगे, फिर इसे सीधा बनाएंगे। ऐसे करते हुए आपने design की पूरी रो बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। लास्ट में आपने क्या करना है, धागा अपनी तरफ करना है, ये एक, ये दो, ये तीन फंदे उल्टे। अब धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा।
अब friends यही हमारा design है। इन्हीं छः सिलाइयों का आपने बार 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 रिपीट करते जाना। फिर से इसे फ़र्स्ट रो से आपने दोबारा से स्टार्ट कर देना है। फ़र्स्ट रो में आपने ये सेकंड कलर इसके साथ ऐसे लगाना है और इसकी पूरी रो उल्टी उल्टी बना देनी है। जैसे मैंने आपको बताया है, इन्हीं छः सिलाइयों को आपने बार बार रिपीट करना है। करने के बाद ये आपका इस तरह से beautiful design बन जाएगा। मन चाहे कलर जो भी लगाने हैं आपने लगाइए और ये beautiful design को बनाकर रेडी कर लीजिए। तो अगर आज की वीडियो आपको मेरी पसंद आई हो, मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। मैं फिर मिलूँगी आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.